अस्सलाम वालेकुम। आज हम puri bhaji बनाएंगे। इसके लिए मैंने 4 बड़े ये आलू ली हूँ। इसे अच्छे से बारीक चॉप कर कर हमें 3 से 4 पानी से अच्छे से धोकर लेना है। और ये मैंने 250 ग्राम मैंने मटर ली हूँ। इसे हमें हल्दी और नमक डालकर प्रेशर कुकर में हमें 4 से 5 सीटी लगाकर हम इसे पका कर लेंगे। जब तक हमारे आलू और मटर गल रहे हैं तब तक हम पूरियों के लिए एक आटा बनाएंगे। इसके लिए मैंने 1 कटोरी गेहूं का आटा लिया है और 1 कटोरी हमें मैदा लेना है। इसी में हमें आधा चम्मच से भी कम नमक डालना है। एक बार इसे अच्छे से मिला कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें एक सॉफ्ट आटा इसका बना कर लेना है। अब ये हमारा आटा अच्छे से गूंद चुका है। इसी में हमें थोड़ा सा तेल लगाना है। अब हम इसे ढककर हमें इसे 10 मिनट के लिए साइड में रख कर देना है। अब हमने गैस पे कढ़ाई रखी है, इसी में हमें तेल डाल कर लेना है। एक बड़ा चम्मच भरकर हमें तेल डालना है। तेल हमारा अच्छे से गर्म होने के बाद हम मसाले डालेंगे। तेल अब हमारा गर्म हो चुका है। इसी में हम आधा चम्मच राई डालेंगे, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, 2 प्याज है हमें बारीक चॉप कर कर हमें डालना है। इसी में हमें ढेर सारा हमें ताज़ा वाला कड़ी पत्ता डालना है, ज़्यादा डालेंगे हम। सभी मसालों को अच्छे से हमें भून कर लेना है। प्याज हमारी हल्की सी गुलाबी कलर हो चुकी है। इसी में हमें मैंने ये बड़े साइज के 3 टमाटर बारीक काट कर ली हूँ। टमाटर हमें ज़रा ज़्यादा ही डालना है। इसे भी अच्छे से हमें 5 मिनट के लिए भून कर लेना है। इसी में हम मसाले पाउडर डालेंगे। 1 चम्मच बड़ा भरकर हमें कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालना है। आधा चम्मच हमें धनिया पाउडर और आधा चम्मच से थोड़ा कम हमें गरम मसाला पाउडर डालना है। और थोड़ी सी हल्दी, क्योंकि हमें आलू और मटर गलाते समय भी हमने हल्दी डाली थी तो हम थोड़ी कम डालेंगे। सभी मसालों को अच्छे से मिला कर लेंगे और अच्छे से हमें इसे 5 मिनट के लिए भून कर लेना है।
अब ये हमारा मसाला अच्छे से भून गया है। इसी में हमें आलू और मटर जो हमने गला कर लिए थे इसे भी हम डालेंगे। आलू और मटर को गलने के बाद हमें चम्मच से थोड़ा सा उसे मैश कर कर लेना है। इसी में हमें थोड़ा सा पानी डालना है। इसी में मैंने नमक नहीं डाला अभी, मैंने आलू और मटर गलते समय ही नमक डाला था, तो अब मैं नमक नहीं डालूंगी। इसी में थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल कर लेना है हमें। एक बार इसे मिला कर लेंगे अच्छे से। अब हमें इसे ढककर लो टू मीडियम गैस पर हमें इसे 5 मिनट के लिए सिर्फ एक उबाला आने देना है। अब ये हमारा puri bhaji के लिए ये सालन हमारा बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं, हमें ऐसे ही बना कर लेना है। अब हमें पूरियाँ फ्राई कर कर लेना है। इसके लिए मैंने पैन रखा है। पैन में मैंने तेल भी डाल कर ली थी और मैंने एक एक पूरी बेल कर ली हूँ। इसे भी हम डालकर फ्राई कर कर लेंगे। इसी तरह हमें सभी पूरियाँ बना कर लेना है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी होंगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।